बानी और चाय के बाद विश्व की तीसरी सबसे लोगप्रिय पेपदार्थ यानि की पीने वाली चीज बीर है दोस्तों यह सबसे पुराने अलोकल युक्त पेपदार्थ है जिसका आज का लोग पहुत ज्यादा व्यापक रूप से खुल कर सेवन करते हैं हलाख है आज की जनरेशन में एक आम बात बन चुकी है लेकिन इसका हद से ज्यादा प्रियोग कई सारी बिमारियों को न्यूता भी देता है क्या आपको पता है कि ऐसे कई शोद में यह दावा भी किया जा चुका है कि बियर की कुछ मात्रा का सेवन करने से आपको स्वास्ते लाब होते हैं जी हाँ आज किस खास वीडियो में हम आपको उन लाबों के बारे में बताने चारे हैं दोस्तों बियर पूरी तरह से गुड़ों का खाजाना है क्योंकि इसमें मैगनीशियम, सेलेनियम और पोटेशियम जैसे कई सारे पोशकता तुपाय जाते हैं इसके अरावा इसमें क्लोरियम, विटामिन बी और बॉयोटीन भी होता है इसका कड़वा स्वाद इसको स्वादिष्ट बनाता है इसलिए यह दुनिया भर में दिबानों के बीच लोग प्रिय हो रहा है इसमें अच्छी मात्रा में अंटी औक्षिदेंट गुण पाया जाते हैं जो आपके शरीर कोशिकाओं की मरमत करने का काम करते हैं यह अंटी औक्षिदेंट बीयर में शामी जोव में पाया जाता है जो की सेल वाल में फेरॉलिक एसिड होता है जो एंटी औक्षिदेंट का काम करता है वहीं अमेरिका में हुए एक शोत के नुसार 40% बियर पीने वाले लोगों में किट्नी स्टोन होने खत्रा उन लोग के मुकाबले काफी घड गया जो लोग बियर नहीं पीते हैं हाला कि शोत करता ये निधारित नहीं कर सके कि बियर में ऐसी कौन सी चीज शामिल है जिसकी वज़े से पत्री जैसी बिमारी ठीव हो जाती है इसमें दोस्तों सिलिकॉन भी पाय जाता है जो हड्यों के लिए बहुत ज्यादा फाइदमन होता है अलग-अलग बियर में यह अल के मताबिक अगर रोज दो गिलास बियर का आप सेवन करते हैं तो शरीर के अच्छे केलिस्ट्रोल यानि की HDL लेवल को यह बढ़ा दता है इससे हिर्देरों का खत्रा हो जाता है तो दोस्तों जितना हो सके बियर का सेवन कीजिए अत्याधिक नहीं यानि की जरुत से ज्य अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर जरू करें धन्यवाद